थर्मोडायनेमिक्स में। न्यूमेरिकल्स को खुद से करके देखो, काटा पीटी करो, कुछ तो करो, मतलब कुछ करोगे तो सीखोगे, और कुछ करोगे ही नहीं तो कैसे सीखोगे, मतलब ही नहीं है। सीखने के लिए जरूरी है खुद से स्टेप उठाना, पेट भरने के लिए जरूरी है खुद से खाना। आप खुद से नहीं खाएंगे तो घर में माँ चाहे कितना ही अच्छा हेल्दी खाना बना के रख दे, आपकी हेल्थ खराब होनी ही होनी है, क्योंकि आप खा नहीं रहे हैं। बात को समझो अच्छी तरह से। देखो, खाना अच्छा होना चाहिए, हेल्थ अच्छी होने के लिए खाना अच्छा होना चाहिए, वो केवल एक बात है। हेल्थ अच्छी होने के लिए उसके अलावा भी बहुत सारी बातें हैं। क्या कि खाने को खाना है और अच्छी तरह से खाना है, ठीक है। यदि आप, यदि जो मैं कुकिंग कर रहा हूं, मैं कर क्या रहा हूं, रॉ मटेरियल को सीखने लायक फॉर्म में कन्वर्ट करता हूं। ये मैं अभी इतनी देर मैंने की क्या है, कुकिंग करी है, मैंने कुकिंग करी है। जो रॉ मटेरियल था, कच्चा सामान था, उसको ए, ए, क्या बोलते हैं, सीखने लायक फॉर्म में मैंने कन्वर्ट किया है उसको। यानी कि जैसे घर में किचन में आपकी मम्मी क्या करती है, मतलब जो रॉ मटेरियल होता है उसको खाने लायक फॉर्म में कन्वर्ट करती है, तभी तो आप उसको खा पाते हो ना। अभी मैंने उसको कुकिंग करके पका दिया है, अब आप खाएंगे नहीं टाइम से तो ये चाहे कितना ही अच्छा खाना हो, ये सड़ना ही सड़ना है। बात समझ में आई? तो इसलिए टाइम से चीजों को डाइजेस्ट कीजिए, टाइम से चीजों को सीखते रहिए, साथ साथ चलते रहिए, ठीक है। तो सेम सेम स्टोरी है जो आपके घर में किचन में होता है वही online क्लास में होता है। तो जो मटेरियल कुक हो गया उसको आपको टाइम से खाना है, ठीक है। नहीं खाएंगे तो उसका कुकिंग का कोई मतलब नहीं रहेगा। आपकी मम्मी चाहे कितना ही अच्छा खाना टेस्टी बना के रख दे, आप खाएंगे ही नहीं तो वो तो अगले दिन खराब ही होना है, ठीक है। तो आप उसको खराब मत होने दीजिए, उससे पहले खा के उसको डाइजेस्ट कीजिए। मेरा कहने का मतलब ये है। न्यूमेरिकल हार्ड तो लगते हैं पर आपकी हेल्प से कर पा रहे हैं। देखो, हार्ड तो हर चीज होती है, जो चीज जब तक नहीं आती तब तक हार्ड ही होती है, ठीक है। बाद में धीरे धीरे आने लग जाती है। तो आप प्रयास करोगे तो सीखोगे। इस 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 दुनिया में पाया उसी ने है जिसने कुछ प्रयास किया है। इस दुनिया में यदि किसी ने कुछ पाया है तो नंबर वन तो उसने पाया है जिसने प्रयास किया है। किस्मत अच्छी होना वो एक अलग बात है, बाकी प्रयास किया है उसने जरूर पाया है। इसलिए आप प्रयास करोगे तो आप सीखते रहोगे, खुद का पेन चलाओगे। आपको मैं गारंटी देता हूं, आप थर्मोकेमिस्ट्री के न्यूमेरिकल एक बुक में देख लो अच्छी तरह से, ठीक है। और फिर आप जैसे ही पेन चला करके खुद से करने जाओगे ना, आप कई गलतियां करोगे, कई बार यूनिट मिस करोगे, कई बार क्या मिस करोगे, कई बार साइन चेंज में मिस करोगे। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि आप पेन चलाएं, सवाल खुद से सोल्व करें, तब आप सीखेंगे। अदरवाइज तो मैं सोल्व करने से आप नहीं सीखने वाले हैं, ये एकदम कंफर्म है, ठीक है। हाँ, फिर वाली थर्मो समझ में आ रही है पहली बार। देखो, पहली बार समझ में आ रही है वो तब आ रही है, आप सीख रहे हैं तब आ रही है। आप सीखते रहिए और जो खाना पकता है ना रोज हमारी online क्लास में, उसे टाइम से खाते रहिए।